आज मॉर्निंग में ही Gursminder Dhillon Sir ने एक अपडेट दिया था। I hope आप सभी लोगों ने फेसबुक ग्रुप में ज़रूर देखा होगा। उस अपडेट में उन्होंने जो भी बताया उसको मैं और अच्छे से क्लियर करना चाहता हूं। उस अपडेट में गुरसमिंदर सर ने बताया है कि जिनका अकाउंट एक्टिवेट नहीं हुआ, कई बार क्या होता है कुछ लोगों के साथ, कुछ लोगों के साथ ये प्रॉब्लम होती है, सभी के साथ नहीं होती, कुछ लोगों के साथ में ये प्रॉब्लम होती है कि जब अकाउंट एक्टिवेट करते हैं तो उस टाइम पर उनका अकाउंट एक्टिवेट नहीं होता, लेकिन बैंक अकाउंट से पैसा डिडक्ट हो जाता है, पैसा कट जाता है, लेकिन अकाउंट एक्टिवेट नहीं होता है। तो जिनके पास ये प्रॉब्लम है, कुछ लोगों के पास ही I think ये प्रॉब्लम आती है या फिर आई होगी, तो वो लोग यहाँ पे डिटेल भेज सकते हैं। गुरसमिंदर सर ने एक ईमेल प्रोवाइड किया है, एक ईमेल आईडी यहाँ पे प्रोवाइड किया है, तो उस पर हमें डिटेल भेजना है। क्या करना है कि आपको जिनका भी ये प्रॉब्लम है, जिनका अकाउंट एक्टिवेट नहीं हुआ है, तो सबसे पहले आप जिस डेट में अकाउंट एक्टिवेट किए थे वो डेट आप मेंशन कर दीजिए। उसके साथ में जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आप अकाउंट एक्टिवेट कर रहे थे वो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी मेंशन कीजिए। उसके साथ में जब आपका अकाउंट यानी कि आपके बैंक अकाउंट से जो पैसा आपका डिडक्ट हुआ है तो उसमें आप देखिएगा, स्टेटमेंट चेक कीजिएगा तो एक ट्रांजैक्शन नंबर आपको मिलेगा, तो वो ट्रांजैक्शन नंबर आप मेंशन कीजिए। साथ में जब आप फ़ोन पे या गूगल पे से करेंगे तो उसका भी एक ट्रांजैक्शन नंबर होता है, उसको भी आप मेंशन कर सकते हैं। ये सारी डिटेल आप भेज दीजिए। किस पर भेजना है, जो गुरसमिंदर सर ने ईमेल आईडी प्रोवाइड किया है वो Email Address मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दे दे रहा हूँ, उसको भी आप नोट कर सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लीजिए, वहाँ से भी आप नोट कर लीजिए। इसी Email Address पर आपको अपना पूरा डिटेल भेजना है और आपको अपनी पूरी प्रॉब्लम बतानी है, कब से है और कौन सा आपका प्रॉब्लम है, उसको आप मेंशन कर सकते हो। और दूसरी चीज़ याद रखिए, अगर किसी ने एक ही अकाउंट को एक्टिवेट करने के लिए दो बार पेमेंट कर दिया है, बाय मिस्टेक उनके बैंक अकाउंट से दो बार पैसा डिडक्ट हो गया है, तो उसको भी आप मेंशन कर दीजिए कि ये मेरा अकाउंट है, इस अकाउंट के लिए मैंने दो बार यहाँ से बाय मिस्टेक यहाँ पे पेमेंट किया, ट्रांजैक्शन किया है और ये दोनों का ट्रांजैक्शन नंबर है और इस डेट में हुआ, वो सारी डिटेल आप मेंशन कर दीजिए। और इस ईमेल आईडी पे जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, इस ईमेल आईडी पे आप अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भेज दीजिए। भेजने के बाद क्या होगा, इसको देखा जाएगा, चेक किया जाएगा। एंड I hope कि आज के दिन जो हमारा राउंड टेबल वेबिनार है इसमें भी इसके बारे में कुछ अपडेट जरूर मिलेगा हमें। सो, यही अपडेट गुरसमिंदर सर ने मॉर्निंग में दिया था। इसी प्रकार से आप अपने प्रॉब्लम को यहाँ पे शेयर कर सकते हो, मेंशन कर सकते हो, पूरा डिटेल आप भेज दीजिए, आपके प्रॉब्लम को यहाँ पे देखा जाएगा और बहुत ही जल्द इसके बारे में अपडेट आपको दिया जाएगा।